जय हिंद, कैसे हैं आप सभी। हमारी जो साइंस की सीरीज चल रही है कंटिन्यू, आपके जो आरआरबी रेलवे ग्रुप डी के जो भी एग्जाम होने, आपके किसी भी एग्जाम में साइंस अगर आपके पूछी जाती है तो ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक वस्तु का द्रव्यमान है तो वो क्या हो सकता है आपका। इनमें से हमारा करेक्ट आंसर होगा डी, यानी इसमें ये सभी सही हैं। वो आपका भौतिक मात्रा हो सकता है, मौलिक मात्रा हो सकती है, अदिश मात्रा हो सकती है, ये सभी विकल्प सही हैं। एसएससी सीपीओ में ये क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जब एक बस अचानक से चलती है तब बस में एक बैठे यात्री पीछे की ओर गिरने के लिए प्रवृत्त होते हैं, तो ये घटना का एक उदाहरण है। तो ये कौन सा एक उदाहरण है? इसका राइट आंसर होगा हमारा ए, यानी ये एक स्थिरता का जड़त्व है। क्यों है? क्योंकि जब कोई बस होती है वो चलती है और उसमें बैठे यात्री होते हैं वो पीछे की ओर गिरने के लिए एकदम से जब ब्रेक लगते हैं तो प्रवृत्त हो जाते हैं। तो ये घटना क्या है? एक स्थिरता का जड़त्व होता है, यानी वो एक जगह बैठे रहते हैं फिर भी वो पीछे की ओर धकेले जाते हैं, तो ये स्थिरता का जड़त्व है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वस्तु का संवेग किन कारकों पर निर्भर करता है? तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा बी, यानी कि option B is the correct answer. इसमें जो वस्तु का द्रव्यमान है वो भी राइट है और जो वस्तु की गति है वो भी इसमें राइट है। तो जो वस्तु का संवेग है वो किन कारकों पर निर्भर करता है? तो वस्तु का संवेग वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करता है, वस्तु का संवेग वस्तु की गति पर निर्भर करता है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर ये दोनों होंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी भूस्तरीय उपग्रह की ऊंचाई पृथ्वी की सतह से लगभग कितने किलोमीटर होती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा इन चारों में से छत्तीस हजार, यानी कोई भूस्तरणीय उपग्रह है उसकी जो ऊंचाई होती है वो पृथ्वी की सतह से लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सितारों में ऊर्जा के अक्षय स्रोत का क्या कारण है? तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा ए, यानी कि जो हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन होता है वो तारों में जो ऊर्जा होती है उनका अक्षय स्रोत का एक मुख्य कारण होता है। तो ध्यान रखना है, सितारों में ऊर्जा का जो एक अक्षय स्रोत का मुख्य कारण है वो हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन करना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने गति के नियम दिए थे? तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा छः में बी, यानी कि जो न्यूटन है उसने जो गति का नियम दिया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राशि का कोई मात्रक नहीं है? तो कौन सी ऐसी राशि है जिसका कोई भी मात्रक नहीं है? तो आपको पता होगा गति का हमारा मात्रक है घनत्व का है, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा सी, यानी कि जो आपेक्षिक घनत्व है उसका कोई भी मात्रक नहीं है और त्वरण का भी मात्रक होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कौन से संपर्क बल के कारण वस्तुओं की गति की अवस्था में परिवर्तन आता है? तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा बी, यानी कि जो घर्षण बल है उससे जो संपर्क बल के कारण वस्तुओं की जो गति है उसकी अवस्था में परिवर्तन आ जाता है। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा बी, यानी कि घर्षण बल की वजह से ये सब होता है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है परावर्तन के नियम के अनुसार, तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा। देखिए जब कभी भी परावर्तन का नियम होता है तो उसमें जो आपतन कोण है सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है, तो हमारा राइट आंसर होगा सी, यानी कि परावर्तन के नियम के अनुसार जो आपतन कोण है वो सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आपेक्षिक घनत्व का मात्रक क्या है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा इन चारों में से डी, यानी इसमें कोई मात्रक नहीं होता। जो आपेक्षिक घनत्व का मात्रक क्या होता है, कोई मात्रक नहीं होता। इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैंने आप सभी से डिस्कस किया था कि किसका मात्रक होता है, तो उसमें आंसर था हमारा कोई मात्रक नहीं होता, जो आपेक्षिक घनत्व है उसका कोई मात्रक नहीं होता। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन आपसे घुमाकर पूछ लिया गया यहाँ पर आपेक्षिक घनत्व वाला, तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना है, चाहे आपका कोई भी एग्जाम हो, हर एग्जाम में यही क्वेश्चंस घुमा फिरा कर पूछ लिए जाते हैं, स्टेटमेंट थोड़ी चेंज कर दी जाती है, इसलिए हर क्वेश्चंस को थोड़ा ध्यान से देखें। जड़ता के नियम को क्या कहा जाता है? तो इसमें हमारा राइट आंसर होगा सी, यानी कि जो न्यूटन की गति है उसका तृतीय नियम जो होता है वो जड़ता के नियम को कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी चलती हुई वस्तु की गति को आधा करने पर उसकी, कोई भी वस्तु चलती है और उसकी गति को यदि आधा कर दिया जाता है तो उसकी जो गतिज ऊर्जा है वो प्रारंभिक का एक बटा चार हो जाती है। ध्यान रखना है, कोई भी चलती हुई वस्तु की जो गति होती है, जो स्पीड होती है, यदि उसको हाफ कर दिया जाता है तो जो गतिज ऊर्जा है उसका जो प्रारंभिक है, शुरुआत होती है, वो एक बटा चार हो जाती है, यानी चौथाई हो जाती है। नेक्स्ट है, जो पारा थर्मामीटर है उसके काम करने का जो सिद्धांत है वो क्या है? जो पारा थर्मामीटर है उसके काम करने का जो सिद्धांत है वो गर्म करने पर पदार्थ का विस्तार हो जाता है। जब कभी भी कोई भी पदार्थ गर्म हो जाता है तो वो फैल जाता है, यानी कि जो पारा थर्मामीटर है तो उसके कार्य करने का सिद्धांत क्या होता है, गर्म करने पर पदार्थ का विस्तार होना। नेक्स्ट है, एक उड़ते हुए जेट में होती है, तो एक उड़ते हुए जेट में क्या होती है, यानी कि इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा 14 में डी, यानी जो गतिज ऊर्जा है वो स्थितिज ऊर्जा में बदल जाती है। क्वेश्चन है, एक उड़ते हुए जेट में क्या होती है, तो एक गतिज ऊर्जा होती है वो स्थितिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाती है एक उड़ते हुए जेट में। इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दंत विशेषज्ञों द्वारा किस प्रकार के दर्पण का उपयोग दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए किया जाता है? तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा अवतल दर्पण, यानी अवतल दर्पण में जो दांत के डॉक्टर होते हैं वो दांतों को थोड़ा बड़ा करके देखते हैं कौन से दर्पण से, तो अवतल दर्पण से वो ऐसा करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जब प्रतिरोधक श्रेणी क्रम में संयोजित होते हैं तब कुल प्रतिरोधकता क्या है? तो जब प्रतिरोधक श्रेणी में श्रेणी क्रम में जो संयोजित होते हैं प्रतिरोधक, तब जो कुल प्रतिरोधकता है वो आपकी बढ़ जाती है। तो ध्यान रखना है, जब कभी भी प्रतिरोधक श्रेणी क्रम में संयोजित हो जाते हैं तो आपकी जो कुल प्रतिरोधकता है वो बढ़ने लगती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ठोस में गैस में बदलने की क्रिया को क्या कहते हैं? जो ठोस होती है जब उसको गैस में बदला जाता है तो उस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? तो उसे हम ऊर्ध्वपातन बोलते हैं। ध्यान रखना है, ऊर्ध्वपातन हम किसे बोलते हैं? जब ठोस ठोस से गैस में बदलने की जो क्रिया होती है उसको हम कहते हैं ऊर्ध्वपातन। नेक्स्ट है, किस तापमान पर जल वा, जल जो है जल वाष्प में परिवर्तित होता है? तो इसका हमारा राइट आंसर होगा तीन सौ तिहत्तर केल्विन। कोई भी तापमान होता है जब जल से जल वाष्प में उसे परिवर्तित किया जाता है, जल से जल वाष्प में परिवर्तित करते हैं तो वो तापमान आपका तीन सौ तिहत्तर केल्विन में के जो है टेम्परेचर पर होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आवृत्ति का मात्रक क्या है? जो आवृत्ति होती है आपकी उसका मात्रक क्या होता है? तो आवृत्ति का मात्रक है हर्ट्ज। तो हर्ट्ज किसका मात्रक है? आवृत्ति का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक वस्तु जब तक स्थिर है तब तक वह स्थिर ही रहेगी और यदि गति में है तो वह गति में ही रहेगी। ध्यान रहे क्वेश्चंस के स्टेटमेंट क्या कह रहा है, कोई वस्तु है अगर वो स्थिर है यानी कांस्टेंट है तो वो बिल्कुल कांस्टेंट रहेगी, यदि वो गति में है, स्पीड में है तो वो गति में ही रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल यानी कि जब तक उस पर कोई बाहर का कोई बाह्य बल यानी धक्का नहीं देता है तब तक उसके न्यूटन का वो कौन सा नियम है? तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा वो प्रथम नियम है। यानी कोई भी अगर हम किसी चीज़ को हाथ ही नहीं लगाएंगे, टच ही नहीं करेंगे तो वो प्रथम नियम है, यानी कि वो वहीं की वहीं है चीज़। कोई भी वस्तु अगर स्थिर है तो वो स्थिर ही रहेगी जब तक हम उसको टच नहीं करेंगे। यदि वो गति में है तो वो गति में ही रहेगी जब तक हम उसको नहीं रोकेंगे, तो ये प्रथम नियम है। अगर हम उसे टच कर लेते हैं तो वो द्वितीय नियम हो जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दूरी का जो सूत्र होता है वो क्या है? तो इसमें गति गुणा में समय, जो दूरी का सूत्र होता है आपका वो ध्यान रखना है, गति गुणा में समय, यानी करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा? ए, दूरी का सूत्र है आपका गति गुणा समय। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी पदार्थ के मात्रा की मौलिक इकाई क्या है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा ए, यानी कि मोल। कोई भी पदार्थ होता है और उसकी जो मौलिक इकाई होती है उसको हम किस में मापते हैं तो वो आपका मोल में मापा जाता है, उसकी जो मौलिक इकाई होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दो धनात्मक आवेशों के बीच के बल का क्या होगा? वह तब मुक्त होते हैं जब उन्हें एक दूसरे के पास रखा जाता है।
तो देखिए इसने पूछा कि कोई भी दो धनात्मक आवेश हैं उनके बीच का जो बल है वो क्या होगा, उन दोनों धनात्मक आवेशों के बीच का बल जब उन्हें मुक्त कर दिया जाता है तो वो एक दूसरे के पास रखा जाता है तो उनका जो बल है वो कैसा रहेगा, यही क्वेश्चन में पूछा है। तो उस वक्त उनका बल घट जाएगा। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा बी, यानी कि दो धनात्मक जो आवेश होता है उनके बीच का जो बल है उस समय घट जाएगा जब वे मुक्त होते हैं, एक दूसरे के पास उन्हें रखा जाता है। नेक्स्ट है बैरोमीटर की रीडिंग अचानक गिरावट का तात्पर्य है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा तूफान, यानी कि जो बैरोमीटर होता है उसकी जो रीडिंग होती है अगर उसमें अचानक गिरावट आ जाती है तो वो किस वजह से, यानी कि तूफान से। आपको ध्यान होगा तूफान जो है आपका किसमें, बैरोमीटर की रीडिंग को अचानक गिरावट में गिरावट से होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है गिरावट को दर्शाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आवेग जो है किसके तुल्य होता है। तो आवेग जो है आपका वेग में परिवर्तन के तुल्य होता है। ध्यान रखना है आवेग किसके तुल्य होता है, तो आवेग आपके किसके समान होता है, वेग में परिवर्तन करने को आवेग जो है उसके तुल्य होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है त्वरण होता है, तो त्वरण आपका क्या होता है, 26 में आपका राइट आंसर होगा डी, यानी कि जो बल का समानुपाती है वो आपका त्वरण होता है। तो ध्यान रखना है त्वरण आपका क्या होता है, जो बल का समानुपाती होता है वही आपका त्वरण होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यदि एक बर्तन में तैरती हुई बर्फ पिघल जाती है तो उस बर्तन में जो पानी का स्तर है, जो पानी का लेवल है वो क्या रहेगा। तो उसमें जो पानी का लेवल होता है वो कुछ भी नहीं रहेगा, यानी कोई परिवर्तन उसमें नहीं होगा। देखिए कोई भी बर्तन होता है यदि उसमें बर्फ रखी गई है और उस बर्तन में पानी का जो स्तर है वो क्या रहेगा, तो उसमें पानी के जो स्तर है उस बर्तन में कोई परिवर्तन उसमें नहीं होता है जब बर्फ पिघल जाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है अधिक ऊंचाई पर उड़ने वाले जो हवाई जहाज हैं उनकी स्याही वाले जो पेन हैं वो लीक क्यों करते हैं। यानी जब कभी भी आसमान में ऊंचाई पर जो प्लेन में होते हैं तो अगर वहाँ पर पेन होता है स्याही वाला तो वो स्याही अपने आप उसमें रिसाव होने लगता है, तो वो किस वजह से होता है यही इसमें पूछा गया है। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा डी, यानी पेन के बाहर अधिक वायुमंडल दबाव के कारण, यानी कि जो पेन के बाहर की तरफ वायुमंडल का दबाव थोड़ा ज़्यादा हो जाता है और उसी वजह से जो इंक होती है वो लीक होने लगती है। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, यदि ऊंचाई पर उड़ने वाले हवाई जहाज स्याही वाले पेन लीक होते हैं तो उसकी वजह का है अधिक वायुमंडल दबाव के कारण। नेक्स्ट है एक लिफ्ट जो एक समान वेग के साथ नीचे जा रही है उसमें किसी व्यक्ति का स्पष्ट वजन होता है, यानी कोई भी लिफ्ट अगर वो नीचे जा रही है तो उसमें व्यक्ति का वेट क्या होगा, ये क्वेश्चन आपका एचएसएससी में पूछा गया था। 29 में होगा आपका सी, यानी उस वजन से कम जब व्यक्ति स्थिर रहता है। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन आपका एचएसएससी में भी पूछा गया है और एसएससी सीएचएसएल।
में भी पूछा गया है, तो दोनों में ये क्वेश्चन पूछा गया है। हर एग्जाम में आपके जो है क्वेश्चन एक दूसरे एग्जाम से ही उठाए जाते हैं। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा सी, यानी कि उस वजन से कम जब व्यक्ति क्या रहता है, स्थिर रहता है। क्वेश्चन इसमें क्या पूछा गया था आपका, एक लिफ्ट जो एक समान वेग के साथ नीचे जा रही होती है और उसमें कोई भी व्यक्ति होता है तो उसका वजन जो है कितना हो जाता है, तो यही इसका राइट आंसर होगा। यानी उस वजन से जो उसका वेट है फिलहाल उससे कम जब व्यक्ति क्या रहता है, स्थिर रहता है, एक जगह कॉन्स्टिटेंट रहता है। रेक्टिफायर्स परिवर्तित करते हैं, जो रेक्टिफायर्स होते हैं वो क्या परिवर्तित करते हैं, तो इसमें एसी को डीसी में ध्यान रखना है। जो आपके रेक्टिफायर्स हैं वो क्या परिवर्तित करते हैं, तो वो आपको एसी को डीसी में परिवर्तित करते हैं। जो आपका एसी है उसको किस में परिवर्तित करते हैं, डीसी में परिवर्तित करते हैं। कौन, रेक्टिफायर। नेक्स्ट है ए वी स्त्राव, जहां ए इज इक्वल अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और we is equal आपका द्रव का वेग होता है, तो इस समीकरण को क्या कहा जाता है, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा बी, यानी कि जो निरंतरता है उसका समीकरण इसे बोला जाता है। आपको ध्यान रखना है ये समीकरण A V H S S C में बहुत बार पूछा जाता है कि ए we is equal आपका रखा गया है स्त्राव, जहां पर ए is equal रखा गया है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और we is equal रखा गया है द्रव का वेग, तो इस समीकरण को क्या बोला जाता है, तो इस समीकरण को बोला जाता है निरंतरता का समीकरण। यह S S C C H S L में पूछा गया क्वेश्चन है। एक प्रत्यक्ष गति में क्षैतिज के साथ एक बड़ा कोण पैदा करता है, तो क्या करता है, कोई प्रक्षेप होता है उसमें गति में जो क्षैतिज होती है उसके साथ एक बड़ा कोण पैदा करता है, तो 32 में होगा हमारा करेक्ट आंसर ऊंचा प्रक्षेप पथ, यानी कोई भी प्रक्षेप गति होती है तो उसमें क्षैतिज के साथ एक बड़ा कोण पैदा होता है जो ऊंचा प्रक्षेप पथ होता है। नेक्स्ट है गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में जी को क्या कहा जाता है, तो उसमें जी को कहा जाता है आपका गुरुत्वीय स्थिरांक। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है जो गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में जो जी है यानी जी को क्या कहा गया है, तो उसमें गुरुत्वीय स्थिरांक इसको कहा गया है। 33 में हमारा करेक्ट आंसर है ए, गुरुत्वीय स्थिरांक। नेक्स्ट है यदि कोई वस्तु विशुद्ध रूप से घूमने वाली गति में चलती है तो उसका जो प्रत्येक घटक है, जो कण है, एक वर्त में चलता है जिसका केंद्र एक रेखा पर स्थित होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, तो इसमें देखिए जब कोई भी वस्तु होती है उसका जो विशुद्ध रूप से घूमने वाली गति में चलती है यानी कि उल्टी सीधी चलती है, तो उसका प्रत्येक जो घटक होता है, जो कण होता है, एक वर्त में चलता है यानी गोलाकार चलता है। तो जिसका जो केंद्र होता है यानी कोई भी गोलाकार होता है उसका जो केंद्र होता है बीच का होता है उस रेखा पर स्थित होता है, तो उसको हम क्या बोल सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं घूर्णन की दूरी। ध्यान रखना है, उसको हम बोलते हैं घूर्णन की दूरी। Correct answer is A. Next हमारा क्वेश्चन है वस्तु का जो द्रव्यमान होता है वो क्या होता है? तो वस्तु का जो द्रव्यमान होता है सभी जगह क्या होता है, एक जैसा रहता है। तो ध्यान रखना है, कोई भी वस्तु होता है, कोई भी वस्तु होती है उसका जो द्रव्यमान होता है वो हर जगह क्या होता है, एक जैसा होता है, समान होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, न्यूटन के गति के तीसरे नियम के अनुसार जो क्रिया और प्रतिक्रिया है उससे संबंधित जो बल है उसको क्या कहते हैं? तो 36 में होगा हमारा सी, यानी कि जो न्यूटन का गति का तीसरा नियम है उसके अनुसार जो क्रिया और प्रतिक्रिया होती है उसमें हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। देखिए जो जो प्रथम नियम होता है उसमें तो मैंने आपको बताया था, यदि कोई वस्तु स्थिर होती है या फिर कोई गति में होती है, जब तक उसको कोई टच नहीं करता, उस पर कोई बल नहीं लगता, तब तक वो प्राथमिक नियम रहता है। लेकिन जब कभी भी न्यूटन के गति का तीसरे नियम की हम बात करें जिसमें क्रिया और प्रतिक्रिया से संबंधित जो बल उस, उसको दर्शाए, तो उसमें क्या होता है, हमेशा अलग अलग वस्तुओं पर लगे होने चाहिए। यानी क्या लगे होने चाहिए, हमेशा अलग अलग वस्तुओं पर बल लगे होने चाहिए। जब कभी भी कोई वस्तु पर बल लगता है तभी तो वो द्वितीयक और तृतीयक नियम बनता है। जब अलग अलग वस्तुओं पर अलग अलग बल लगता है तभी हम कहते हैं कि ये द्वितीयक बल है और ये तृतीयक बल है। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा सी, कि हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए बल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, तो वो क्या है? <coughs> थर्टी सॉरी थर्टी सेवन में होगा हमारा सी, यानी कि जो न्यूटन का गति विषयक तृतीय नियम। अब देखिए इसने कहा है प्रत्येक क्रिया के बराबर, या तो प्रत्येक क्रिया के बराबर हो सकता है या फिर उसके विपरीत भी हो सकता है। तो इसी प्रतिक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो ये जो प्रतिक्रिया होती है आपकी अलग अलग, ये न्यूटन के गति का जो तृतीय नियम होता है उसको कहा गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जब जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? यानी जब हम जल में तैरते हैं तो वो किस वजह से पॉसिबल है? न्यूटन के इसमें कौन न्यूटन का कौन सा गति का नियम लगता है जल के अंदर तैरने में? तो 38 में होगा हमारा सी, यानी कि तृतीय नियम, क्योंकि जल में हम स्थिर भी रह सकते हैं, अपोजिट भी रह सकते हैं, किसी भी साइड हम जा सकते हैं, तैर सकते हैं। तो ये हमारा तृतीय नियम है जिसमें न्यूटन का कौन सा नियम लगता है, तृतीय नियम लगता है। क्योंकि यहाँ पर हमारी क्या हो रही है, यहाँ पर हम किसी भी साइड लग सक जा सकते हैं, इसमें बल जो हमारा विपरीत दिशा में लग सकता है और इसमें जो है गति का नियम भी लग रहा है, तो इसमें हमारा तृतीय नियम इसमें लागू होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कोई पिंड तब तक विराम अवस्था में ही बना रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता, तो ये कथन आपका किसका है? देखिए इसने कहा है, अभी मैंने पहले क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं 39 से पहले वाले क्वेश्चंस, उसमें अगर आपने ध्यान से क्वेश्चन सुने होंगे तो मैंने उसमें आसानी से बताया है कि कोई भी पिंड, यानी पिंड के जगह आप वस्तु रख सकते हैं, कोई भी वस्तु जब तक वो स्थिर रहती है, कॉन्स्टेंट रहती है, यानी विराम अवस्था में रहती है, उस पर कोई बल नहीं लगता है, तो उस बल यानी बल, बाह्य बल कार्य नहीं करता है, कोई भी बल नहीं करता है, एक ही बात है जो मैंने कहा। तो ये सब बातें किसने कही हैं? तो ये सब बातें आपकी न्यूटन की हैं। हमने पढ़ा है ना न्यूटन का प्रथम नियम, न्यूटन का द्वितीय नियम, न्यूटन का तृतीय नियम, तो ये सब उसी के अंतर्गत है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बल की परिभाषा आती है न्यूटन के कौन से नियम के अंतर्गत? यानी कि जो बल है, जो फोर्स है, उसका जो एक्सप्लेनेशन आती है वो न्यूटन के कौन से नियम के अंतर्गत आती है? तो वो गति का जो पहला नियम है उसके अंतर्गत आती है। यानी जब कभी भी स्थिर वस्तु पर हम बल लगाते हैं तो वो हमारा प्रथम नियम होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बल लगाते हैं नहीं मतलब वो स्थिर रहती है और गति की अवस्था में रहती है, जब तक हम उसको टच नहीं करते हैं तो वो हमारा प्रथम नियम होता है। जैसे हम उसे टच करते हैं वो द्वितीयक और तृतीयक में चला जाता है। तो वो वो उस डिपेंड करता है कि वो कौन सा जो है वस्तु की कौन सा परिवर्तित हो रहा है आपका, तो वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें आंसर देने पड़ेंगे। जिस तरह से हमने तृतीयक और प्रथम नियम सीखे हैं बिल्कुल वैसे ही। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी पिंड के उस गुण धर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है? तो देखिए क्वेश्चन ध्यान से सुने पहले, किसी पिंड के उस गुण धर्म को क्या कहते हैं? कोई भी आप पिंड की जगह वस्तु ले लीजिएगा, यानी कोई भी वस्तु है उस गुण धर्म को क्या कहते हैं उस वस्तु को जिससे वह सीधी रेखा में, यानी वो सीधी चल रही है और बिल्कुल ही वो स्थिर है, यानी विराम है, एक समान उसकी गति है, यानी उसकी जो स्पीड है वो भी एक जैसी है। तो ऐसी सिचुएशन में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है, यानी उसमें अगर कोई भी चेंजेस होते हैं, अगर वो स्थिर है और उसकी गति भी एक जैसी है और ऐसी सिचुएशन में अगर उसमें कोई भी चेंजेस होते हैं तो उसे हम आ, को, किस वजह से होते हैं वो चेंजेस, उसके बारे में इसमें पूछा गया है। तो इसमें पूछा गया है कि किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है। तो इसमें हमारा राइट आंसर होगा बी, यानी कि जड़त्व। जब वो एक जगह स्थिर रहती है, गति नहीं करती है, परिवर्तन का विरोध करती है कि मैं तो यहाँ से हिलूंगी ही नहीं, उसने अपनी जड़ जमा ली है, तो उसको हम क्या कहेंगे, जड़त्व कहेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं? न्यूटन न्यूटन का जो फर्स्ट नियम है उसको हम क्या बोलते हैं? तो 42 में होगा हमारा डी, यानी कि जो संवेग का, न्यूटन का जो फर्स्ट नियम है, सॉरी, वो आपका होगा जड़त्व का नियम, न्यूटन का जो पहला नियम होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, अभी अभी हमने 41 में ये डिस्कस किया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस बल के कारण आगे बढ़ता है? जो गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा है तो वो किस बल के कारण आगे बढ़ता है? कोई भी घोड़ा होता है अगर वो गाड़ी खींचता है तो उसे जो है जोर आता है, उसके गति लगती है, यानी जड़त्व तो वो हो नहीं सकता, यानी एक जगह स्थिर तो वो है नहीं, तो इसमें होगा हमारा डी, यानी पृथ्वी द्वारा घोड़े के जो पैरों पर आरोपित बल से, अगर वो पृथ्वी पर अपने पैर जमाएगा और पृथ्वी पर जो है आगे चलेगा तो उसको जो है थोड़ा धक्का देगी पृथ्वी को, फिर चलेगा। तो पृथ्वी द्वारा घोड़े के जो पैर हैं उन पर आरोपित बल से, इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा। चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए जो भी यात्री हैं आगे की दिशा में गिरते हैं। आपने बहुत बार देखा होगा, जब आप एच एस एस सी का एग्जाम देने जाते हैं तो आपको उस टाइम इस क्वेश्चन को समझ में आ जाएगा अच्छे से कि कैसे आपको धक्के लगते हैं। तो इसको किसके द्वारा समझाया जा सकता है, तो 44 में होगा आपका बी, यानी न्यूटन का वो आपका पहला नियम होता है। जब आप एच एस एस सी का एग्जाम देने जा रहे होते हैं, एक जगह खड़े खड़े रहे होते हैं और जैसे ही ब्रेक लगते हैं तो सब एक दूसरे के ऊपर से निकल जाते हैं। तो वो होता है आपका न्यूटन का पहला नियम होता है, जब तक आपको किसी ने फोर्स नहीं किया, बल नहीं दिया तब तक, और जब ऊपर से निकल जाते हैं तो वो आपका दूसरा नियम चालू हो जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये जो है इसमें आपका ये क्वेश्चन ही मेरे को रोंग लग रहा है, तो न्यूटन का ये क्वेश्चन ही आपका जो है रोंग है, इसको आप हटा दीजिएगा, बाय मिस्टेक लिखा गया होगा। बल आघूर्ण की दिशा क्या होती है? जो बल आघूर्ण है वो क्या होती है? तो इसमें जो प्रयुक्त बल की दिशा है उसको लंबवत, यानी जो बल आघूर्ण है उसकी दिशा क्या होती है, जो भी बल होता है उसकी दिशा के लंबवत होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जो फैराडे की इकाई है वो क्या है? तो 41 में ए, यानी जो कैपेसिटेंस है वो फैराडे की इकाई है। तो ध्यान रखना है फैराडे की इकाई क्या है, कैपेसिटेंस फैराडे की इकाई है। <clears throat> नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण का नियम किसमें लागू होता है? तो गुरुत्वाकर्षण का नियम किन्हीं भी दो वस्तुओं की जो जोड़ी होती है उन्हीं में गुरुत्वाकर्षण का नियम लागू होता है। मान लो आपने पृथ्वी पर खड़े होकर एप्पल ऊपर फेंका तो दो वस्तुएं हो गई, मान लो कि एक तो पृथ्वी और एक एप्पल, पृथ्वी उसको वापस खींचेगी, किसकी वजह से? गुरुत्वाकर्षण की वजह से। तो गुरुत्वाकर्षण का नियम हमेशा दो वस्तुओं के बीच में ही लागू होता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस की जो शक्ति होती है उसका पता लगाएं, या फिर जो भी प्रतिबिंब होता है लेंस से जो सेंटीमीटर की दूरी बनाता है, तो जब जो लेंस है उसके दूसरे जो पक्ष है उस पर क्या होगा, क्या प्रभाव पड़ेगा यदि उसका ऑप्टिकल केंद्र से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर उसे रखा गया है। देखिए क्वेश्चन समझिए ठीक से, कोई भी उत्तल लेंस है उसकी शक्ति का हमें पता लगाना है, उसकी पावर का। यदि प्रतिबिंब लेंस से जो सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है, जो प्रतिबिंब है वो लेंस से कितने सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है, ये इसने दे रखा है, 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, ठीक है। तो जब उत्तर, जब उस लेंस के जो दूसरा पक्ष है तो उसे ऑप्टिकल केंद्र से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, तो कितने डायोप्टर इसने पूछा है, तो इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा डी, यानी कि 11.25 डायोप्टर। तो इसका देखिए एक उत्तल लेंस की शक्ति जो होती है, यदि प्रतिबिंब लेंस से सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है तब उस लेंस को दूसरे पक्ष पर ऑप्टिकल केंद्र से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है तो दूसरे लेंस पर कितना डायोप्टर, 11.25 डायोप्टर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी प्रणाली पर लगाए गए जो बाहरी बल हैं उसके द्वारा उस प्रणाली को, उस प्रणाली को एक प्रणाली के द्वारा किए गए ऊर्जा के यांत्रिक हस्तांतरण को क्या कहते हैं? तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ए, यानी कि उसे हम वर्क कहते हैं, काम कहते हैं। देखिए कोई भी प्रणाली है उस पर लगाए गए जो बाहरी बल हैं, बाह्य बल है, उसके द्वारा उस प्रणाली को एक प्रणाली के द्वारा किए गए जो भी ऊर्जा के यांत्रिक हस्तांतरण है उनको हम क्या कहते हैं, तो उनको हम काम कहते हैं। ये हमारे 50 क्वेश्चन साइंस, साइंस के कवर हो गए हैं। जो है, thanks for watching this video. अच्छी लगी हो कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें।